सब्सक्राइब करें आजाद इंडिये यूटूब चैनल को बेल आइकन को दबाना ना भूलें तक कि आपको हमाई लेटिस ट्वीटियों मिलती रहें धन्यवाद हम लोग आजकल एक ऐसी जाल में फस्ट चुके हैं कि हम हर चीछ को अपना मानने लगते हैं इसी तरह से हम सोचते हैं कि संडे का अविश्कार हमने किया था यानि कि संडे को चुटी रहती है उसको जो है हम लोगों ने अविश्कार किया था और हम लोगों से मानते भी हैं मनाते भी हैं बहुत अराम से कि आज तो संडे है आज कहीं नहीं जाना है घर पे रहना है ठीक ह यानि कि जैसा कर्म करोगे फल बैसा ही मिलेगा अब जादा तो लोग इतवार की चुटी गए जादा तर किया सभी स्कूल जादा तर चीजें सब रविवार को जो है चुटी रहती है जब कि हिंदु धर में कहीं ने कहीं रविवार की बात हैती नहीं है क्या आप गुलाम हो यह बात गुलामी के समय की है जब रविवार की चुटी वानी जाती है इसका पूरा इतियास मैं आपको बता दूंगी किस तरह से पूरा इतियास है पहले जो है 200 साल करीब अंग्रेजों ने राज किया सभी को मालूम है ठीक है तो उस टेम पे जो यहां के मूल निवासी थ उनसे लगाता जबजस्ती काम करवाया जाता था उन्हें एक भी दिन की चुटी नहीं दी जाती थी तो इस बज़ा से जो है जो यहां के मूल निवासी थे जो हिंदुस्तानी थे उन लोगों ने बगावर सुरू कर दी कि एक दिन की तो कम से कम चुटी दो मुझे अपनी चुटी के लिए उन अंग्रेजों से गुजारिश की उसके बाद जब धरने पर उतर आए तो जो है अंग्रेजों को मजबूरी में चुटी देनी पड़ी तो यह वास सोचने में बहुत दिक्कात आ रही थी कि किस दिन की चुटी रखी जाए तो जादे तो अंग्रेजों संड्ल कैसुल हैunda से टेंज० एवा संड्ल करके जाएंग जाएंगे चर्च के जानु कि इन लोगों में उसधीनी प्रियैर की जाती है तो इस nedenसे इन लोगों दता है कि आज भी आप लोग अंग्रेजों के गुलाम हैं नहीं हैं तो छुट्टी क्यों मनाते हैं आप किसी भी दिन की छुट्टी मना सकते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्ते नमस्काजय हिन पंदे मात्रम